अजीत पवार महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स के अंदर अब एक बड़ा जीरो बन के रह गए हैं। आप ये देखते जाइएगा आगे, कोई भी इनमें से भाजपा के साथ खड़ा नहीं होगा।
Pal Pal News से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ा उलटफेर जो है वो देखने को मिला, क्योंकि सबकी निगाह जो है वो 2024 के चुनाव पर टिकी हुई है। 2024 में भारतीय जनता पार्टी यानी कि केंद्र की मोदी सरकार किस तरीके से तमाम गुटों को साथ में लाने में कामयाब रहेगी, ये भी बड़ा सवाल बना हुआ है। और सवाल ये भी बना हुआ है कि जो विपक्ष का बड़ा चेहरा थे, जिन्होंने विपक्ष को एकजुट करने की अहम भूमिका निभाई, वो स्क्रीन पर तस्वीर आप देख रहे हैं शरद पवार जी। शरद पवार ने जिस तरीके से तमाम विपक्षी लोगों को एक साथ ला करके एक मंच पर बिहार की सरजमी से बड़ा ऐलान कर दिया, वो केंद्र की मोदी सरकार को नागवार गुजरा। इसलिए कमर तोड़ने के लिए सबसे पहला निशाना जो है वो शरद पवार को बनाया गया, जहां देश के प्रधानमंत्री ने भोपाल में मेरा बूथ सबसे मजबूत में साफ तौर पर कहा था कि जितने भी भ्रष्टाचारी हैं वो एक साथ मुझे हराने के लिए आए हैं और इन भ्रष्टाचारियों को जेल में डालूंगा। और यहां समझने वाली बात है, जेल में डालूंगा तो क्या वो भ्रष्टाचारी जेल में जाएंगे? पर देश के प्रधानमंत्री ने इसका जिक्र नहीं किया कि वो अगर भाजपा ज्वाइन कर लेंगे या भाजपा के साथ गठबंधन कर लेंगे तो क्या वो भ्रष्टाचारी रहेंगे या भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्त हो जाएंगे। 2024 के चुनाव पर इसका असर कैसे पड़ेगा और अगला निशाना शरद पवार के बाद कौन बनेगा, इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ पॉलिटिकल एनालिसिस रवि श्रीवास्तव जी मौजूद हैं। सर, किस तरीके से देखते हैं कि पहले देश के प्रधानमंत्री की एक धमकी भरी राजनीति होती है कि सबको जेल में डाल दूंगा, और फिर महाराष्ट्र में अजीत पवार और उनके साथ आठ नेता जो हैं वो एनसीपी का साथ छोड़ करके महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे और भारतीय जनता पार्टी के साथ चले जाते हैं, और ये वो आठ चेहरे हैं जिनके ऊपर तलवार लटक रही थी जेल जाने की। तो कैसे देखा और समझा जा सकता है इस पहलू को जो शरद पवार की कमर तोड़ने की कोशिश की गई है?
गुड मॉर्निंग नदीम। ये कल सन रविवार को जो दोपहर में एक भूचाल आया महाराष्ट्र की राजनीति में, एक बार फिर आप देख चुके हैं पहले 2019 में अजीत पवार किस तरह से साठ घंटे के लिए बने थे उप मुख्यमंत्री, उसके बाद फिर 2022 में कोशिश की गई और अब इस बार वो तीसरी बार डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनने में कामयाब हुए। नदीम, ये तो आप देख ही रहे हैं कि पिछले पाँच छह सालों से ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का इस्तेमाल बराबर किया जा रहा है ताकि दूसरे राज्यों के अंदर जो जहाँ पे विपक्ष की सरकारें हैं उनको किस तरह से या तो तोड़ा जाए या तोड़ करके उनको भाजपा में मिलाया जाए, ये कोशिश आप देख चुके हैं। आपने देखा किस तरह से मध्य प्रदेश की सरकार वहाँ पे लोगों को खरीद करके MLA सरकार बनाई गई। आपने कर्नाटक में भी देखा यही तमाशा हुआ था पहली बार में, और भी कई जगहों पर ये इस तरह के काम कर रहे हैं, आपको नजर आ रहा है। ये महाराष्ट्र की राजनीति के अंदर ये जो एक एमवीए जिसने ढाई साल तक सरकार चलाई, वो भाजपा को बहुत नागवार गुजर रही। और जो आपने मोदी जी की बात की, उनका यही कहना है, उनको ये कहना नहीं है कि उनको ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स का डर दिखा के उन्हें किसी को जेल में भेजना नहीं है। वो आज तक आपने देखा होगा जेल में भेज भी नहीं पाए हैं, सिर्फ सब जो भी कोई गए हैं तो वो अंडर ट्रायल ही है, किसी को उन्होंने भ्रष्टाचार का आरोप किसी पर आज तक साबित नहीं हुआ। तो ये कोशिश की गई, उनका एक ही उद्देश्य था कि उन्हें कहा गया ना कि वो मोदी जी सब पर भारी है, तो वो भारी नहीं है, वो सब पर ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का भार डाल देते हैं और उनको अपने पक्ष से तोड़ के अपने यहाँ मिलाने की कोशिश करते हैं। महाराष्ट्र में इसके बड़े दूरगामी परिणाम होंगे। महाराष्ट्र के अंदर आपको पता है कि इलेक्शन अगले साल के नवंबर या अक्टूबर में होने जा रहे हैं, तो उसमें करीब करीब अभी डेढ़ साल का वक्त बाकी है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसके हिसाब से शिंदे के जो 16 MLA हैं वो तो डिस्क्वालीफाई होने ही होने हैं, चाहे राहुल नार्वेकर स्पीकर जो है वो उसके ऊपर कितना भी समय बैठे रहे हैं, मगर उन्हें भी तीन महीने का टाइम दिया गया है। तो आनन फानन में कि सरकार न गिर जाए, वो 16 MLA डिस्क्वालीफाई होने से ये हरकत की गई कि इसको तोड़ करके यहाँ पे मिलाया जाए, ला करके, ताकि हमारी संख्या बनी रहे। इस सारे किस्से के अंदर जो कहा जा रहा है कि टोटल अपोजिशन यूनिटी खतरे में आ गई है, मैं नहीं समझता हूँ कि इस बात में कोई दम है, क्योंकि जो टोटल यूनिटी है वो इंटैक्ट है, उसमें कोई समस्या नहीं है। वो तो 2024 में वो सब मिल करके भाजपा के खिलाफ ही चुनाव लड़ने वाले हैं, उनका यही एक पहला कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है। यहाँ पर क्या होगा आप देखते जाएँ कि आज ही एक घंटे पहले शरद पवार जी ने स्पीकर को नोटिस दे दिया है कि जो नौ MLA साथ में गए हैं उनको डिस्क्वालीफाई किया जाए। एक चीज तो वो है, और जाने वालों में भी आप नाम देख रहे हैं, हसन मुशरिफ, छगन भुजबल, ये जो लोग, जिस तरह के लोग जिनके ऊपर केसेस चल रहे थे, उनको भाजपा की वॉशिंग मशीन में डाल के साफ करने की कोशिश की जाएगी, जैसे कि हेमंत बिश्व शर्मा या मुकुल रॉय और तमाम ना, नारायण राणे जैसे लोग शामिल करके पहले जैसे उनकी सफाई की गई, वैसे ही इनकी सफाई करने की कोशिश की जाएगी। मगर अभी महाराष्ट्र के राजनीति में बहुत तूफान अभी आना बाकी है, आप देखिए जी।
क्योंकि सर जैसे कि आपने बताया कि एक तरफ तो ये मेजर फैक्टर कल हमने देखा कि 2024 में मोदी जी का दम, जो हमारा नेशनल मीडिया कल बता रहा था कि मोदी जी का दम है, देखिए मोदी जी के डर की वजह से जो है एक दहाड़ लगाई, अजीत पवार आठ MLA के साथ जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए। दूसरी बात आप बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में 16 जो विधायक हैं उनकी सदस्यता पर तलवार लटक रही है। ये असल में 2024 की तैयारी का ट्रेलर दिखाया गया है या महाराष्ट्र की सरकार को बचाने का एक नई पैतरेबाजी थी भारतीय जनता पार्टी की?
कोशिश तो 2024 के चुनाव के लिए है। महाराष्ट्र के अंदर 48 सीटें लोकसभा की हैं। महाराष्ट्र एक बड़ा चंक बनाता है जिसमें जो जो सरकार को डिसाइड करने में, नई सरकार बनने में फैसला करेगा। तो वहां पर इस तरह की कार्रवाई करना ये अभी एक तरीके की भाजपा की बड़ी हताशा कहूंगा मैं, क्योंकि अब आप देखिए कि जो अजित पवार को कल तक देवेंद्र फडणवीस दे रहे थे और कह रहे थे कि वो 1400 करोड़ की उनकी संपत्ति जब्त करी जाएगी उनके साथियों की, और जो आ, कल तक उन्हें गाली दे रहे थे, आज उनके बराबर में वो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बन के बैठे हैं। सारे किस्से में शिंदे का कद जो है वो बहुत छोटा हो गया है, क्योंकि शिंदे के साथ भागे हुए जो 40 MLA थे उनमें से ना किसी को माया मिली ना राम वाली हालत हो गई है। दूसरी एक चीज आपको मैं बड़ा एक उदाहरण देना चाहूंगा। कर्नाटक के अंदर जितने MLA छोड़ के भागे थे, आपको याद होगा जब सरकार गिराई गई थी और भाजपा की सरकार बनी थी, उनमें से ज्यादातर MLA चुनाव हार गए। ऐसा ही आप देखेंगे मध्य प्रदेश में भी होने वाला है और ऐसा ही आपको महाराष्ट्र की राजनीति में भी दिखेगा, क्योंकि जिस तरह से उद्धव ठाकरे की सरकार तोड़ के भाजपा ने वहां पर शिंदे को बनाया, अब शिंदे के बाद एनसीपी तोड़ करके वहां के MLA ये लेकर के आए हैं, तो ये सब चीजें देश की जनता और महाराष्ट्र की जनता अच्छी तरह से देख रही है कि इनका कोई राज, मतलब कोई इनका जनता की सेवा से कोई मतलब ही नहीं है, ये सिर्फ अपनी खाल बचाने के लिए इधर से उधर भाग रहे हैं।
क्योंकि सर इसमें एक मेजर फैक्टर तो ये भी है ना कि महाराष्ट्र की एक बड़ी पार्टी है शरद पवार जी की, और शरद पवार जी का क्या अहम किरदार है पॉलिटिक्स में वो हर कोई बखूबी जानता है। पर इससे पहले जो शिवसेना के साथ किया, शिवसेना को दो भागों में बांट करके रख दिया, क्योंकि ये जो भारतीय जनता पार्टी की पॉलिटिक्स है, एक तरफ तो वो ये दिखाने की कोशिश करती है कि क्षेत्रीय पार्टियों का कोई वजूद नहीं है और क्षेत्रीय पार्टी को ही तोड़ा जाता है। ये असल में 2024 के लिए क्षेत्रीय पार्टियों को तोड़ने का काम है या ये दिखाने की कोशिश है कि भाई हम इसका सीधा सीधा असर कांग्रेस पर डालेंगे, क्योंकि कांग्रेस जिस तरीके से उभर करके आ रही है वो भी एक 2024 के लिए खतरा है भारतीय जनता पार्टी के लिए। तो कांग्रेस बड़ा खतरा है या क्षेत्रीय दलों से भारतीय जनता पार्टी को खतरा है?
देखिए, दोनों चीजें हैं। कांग्रेस अभी तक जिस तरह से हाशिए पर थी, अब उससे वो बहुत बाहर निकल के आ गई है। आपने देखा होगा भारत जोड़ो यात्रा के बाद किस तरह से हिमाचल प्रदेश का इलेक्शन जीता, कैसे कर्नाटक का इलेक्शन जीता। और एक चीज मैं आपको बताऊं कि रा, राहुल गांधी की मणिपुर यात्रा ने बहुत बड़ा झटका भाजपा के लिए दिया है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने सफल तरीके से दो दिन के अंदर पूरा अंदर जाकर के, और इसके बावजूद राहुल गांधी ने कोई पॉलिटिकल बयान नहीं दिया है। उन्होंने सिर्फ यही कहा कि यहाँ पे शांति बनाई जाए और सरकार इनकी मदद करे। कोई उन्होंने पॉलिटिकल बयान नहीं दिया कि ये नाकामी है सरकार की या जो भी है। इसके बावजूद, और जो क्षेत्रीय दलों की आप बात कर रहे हैं, वो भाजपा का आज का नहीं, बहुत पुराना पैतरा है। भाजपा शिवसेना बाहर अंदर भाजपा से काफी बड़ी पार्टी, जब आप पहली लेके शुरू के आप इलेक्शन देखे होंगे, धीरे धीरे करके शिवसेना वो कम किया जाता रहा। और जो पिछला इलेक्शन 19 का इलेक्शन था, उसमें यही कोशिश थी कि इसको पूरी तरह से खत्म किया जाए। भाजपा किसी के साथ गठबंधन में चल नहीं सकती, क्योंकि आपने देखा होगा कि इन्होंने तो पीडीपी के साथ भी सरकार बनाई थी कश्मीर के अंदर, कि वो तो टोटली रैंक अपोजिट कंट्रास्ट के विचारधारा के लोग थे और ढाई साल तक वहां पे सरकार इन्होंने चलाने की कोशिश की थी। आपने देखा बिहार में इन्होंने जेडीयू को तोड़ने की पूरी कोशिश करी। इसी तरह से ये इनका, इनको अपना एलाई जो है वो कभी भी बर्दाश्त नहीं होता है। ये साथ में मिलके दिखाते हैं मगर बाद में एलाई को खत्म करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर भी महाराष्ट्र के अंदर आप यही देख रहे हैं, जिस तरह से इन्होंने शिवसेना को तोड़ा, अब ये एनसीपी को तोड़ करके कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो सर मैं ये जानना चाहूंगा, क्योंकि कल से ही ये बताने की कोशिश की जा रही है, खासतौर पर बड़े-बड़े एंकर जो है वो सामने आए और ये बताने की कोशिश की कि एक बड़ा झटका जो है विपक्ष को लगा है और 2024 में एकजुटता से पहले ही बिखर गए हैं, तो कितना असर अजीत पवार जो छोड़ करके गए हैं, कितना असर पड़ने वाला है 2024 के चुनाव में? क्या अजीत पवार पॉलिटिक्स में इतना बड़ा किरदार थे जो एक विपक्ष को तोड़ने में अहम भूमिका निभा सकते थे?
अजीत पवार महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स के अंदर अब एक बड़ा जीरो बन के रह गए हैं। आप ये देखते जाइएगा आगे, क्योंकि जिस तरह से अजीत पवार का कंडक्ट रहा है शुरू से, और ये जो अभी आपने आज देखा, कल देखा है, उसकी तैयारी एक साल से चल रही थी। ये अजीत पवार की ये सौदेबाजी भाजपा के साथ में एक साल से चल रही। भाजपा के पास दो रास्ते हैं, एक तो खरीद करके लेके आने का, और जो खरीद के ना आए उनके साथ में मसल पावर का इस्तेमाल करने का, वो ED, CBI, income tax, NIA उन सबको लगा के तोड़ने की कोशिश करते हैं। तो दोनों हथकंडों में से कोई ना कोई हथकंडा जो है वो लगा करके ये काम करने की कोशिश करते हैं। अजित पवार की क्रेडिबिलिटी बिल्कुल जीरो है। आपने देखा होगा अभी शरद पवार का इस्तीफा हुआ था, इस्तीफा के बाद सुप्रिया सुले को उन्होंने पार्टी का उत्तराधिकारी एक तरीके से बनाया, और इनके अजित पवार को भी कहा कि भाई आप वो देश की राजनीति में काम करेगी, आप राज्य की राजनीति में काम करिए। तो राज्य की राजनीति में उन्होंने सबसे बड़ा काम ये किया कि आठ MLA लेकर के वो पार्टी से भाग खड़े हुए। पर शरद पवार एक बहुत सीजन्ड पॉलिटिशियन है, वो आज से नहीं है, देश की राजनीति में पिछले पचास सालों से है। कल आपने उनका एक बयान सुना होगा जिसमें उन्होंने कहा था एक समय में उनकी पार्टी के छप्पन में से पचास MLA तोड़ करके निकाल लिए गए थे और सिर्फ छह लोग बाकी बचे थे, और उसके बाद अगले इलेक्शन के अंदर वो सत्तर MLA अपने नाम पर जीत करके लेके आए। तो शरद पवार की बहुत क्रेडिबिलिटी है, और आपने कल भी सुना होगा कि सोनिया गांधी जी ने, राहुल गांधी जी ने, खड़गे जी ने, सबने शरद पवार जी से बात की है जो ये घटनाक्रम अब शुरू हुआ है। उन्होंने कहा है शरद पवार ने कि आप थोड़ा समय तक और जरा इंतजार करिए, इसकी कहानी जो है वो दिख करके आएगी। मगर इस पूरे किस्से के अंदर एक और तमाशा बन के आ रहा है आज, जो अभी सुबह सुबह की खबर है वो ये है कि शायद अब शिंदे को अलग करके भाजपा अजित पवार को चीफ मिनिस्टर बनाने की कोशिश में है महाराष्ट्र के अंदर। ये भी एक कयास लगाया जा रहा है क्योंकि शिंदे की शिंदे की उपयोगिता अब खत्म हो गई है और शिंदे के MLA जो हैं वो बहुत तड़प रहे हैं, बेकरार हैं, क्योंकि उनमें से कल भी किसी को मिनिस्टर नहीं बनाया गया जो रीशफल हुआ।
तो सर,
तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखना, कुछ दिनों में तस्वीर जो
तो यानी कि ये ये साफ तौर पर समझा जा सकता है कि एकनाथ शिंदे जो हैं अब डमी सीएम बनकर के रह जाएंगे या उनके डमी से भी हटा देने की कोशिश जो है अब शुरू हो गई है तेजी, क्योंकि महाराष्ट्र में अपने किरदार को बड़ा दिखाना है भारतीय जनता पार्टी को।
है वो सामने आएगी।
नदीम
जी।
नदीम एकनाथ शिंदे का कद तो पहले ही कम करने की जा रही थी। आ, हाँ आपने देखा होगा किस तरह से एक पोस्टर वॉर हुई थी जिसके अंदर महाराष्ट्र में शिंदे और देश में मोदी करके दिखाया गया था और फडणवीस को पूरा साइड में कर दिया गया था। देखे होंगे
जी।
जो बाद में अमेंड किए गए थे। बीच में नहीं चल रहा है, ये भी आपने देखा होगा। तो अब ये एक नई पिक्चर जो है वो सामने आई है
क्योंकि ये नई पिक्चर तो सर सामने आई है, इसी के साथ इसी के साथ साथ अब बात ये
क्योंकि जो MLA डिस्क्वालीफाई
जी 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 सर, आवाज आ रही है सर आपको?
आवाज़ कट रही है नदीम,
आवाज आ रही है अब हमारी?
आपका फ्रेम फ्रीज हो रहा है नदीम।
ओके, आपकी अब आ रही है सर आवाज?
अब आ रही है, अब आ रही है, हाँ बोलिए जी,
ठीक है अब तो सर हम ये लेना चाहेंगे अगला क्वेश्चन आपसे कि तरीके से सर जिस तरीके से अजीत पवार एक निशाना बनाए गए, खासतौर पर शरद पवार के ऊपर ये निशाना था अजीत पवार को तोड़ ले जाने का, अब 2024 में आपको क्या लगता है शरद पवार के बाद अगला टारगेट कौन है?
आ रही है, आ रही है, ठीक।
क्योंकि देश के प्रधानमंत्री ने तो सभी के नाम गिनवा दिए थे भोपाल में कि शरद पवार का अगर आप वोट देते हैं तो वो सीधा सीधा अपनी बेटी का विकास करेंगे, और अगर आप ममता बनर्जी को वोट देते हैं तो वो सीधे सीधे अपने भतीजे की जो है उसको विरासत को आगे बढ़ाएंगी। तो क्या अगला टारगेट ममता बनर्जी है, नीतीश कुमार होने वाले हैं या लालू प्रसाद यादव होने वाले हैं?
आ, मुझे लगता है कि इन तीनों में से आ, इसमें एक डायलॉग को वो छोड़ना भूल गए थे कि अगर आप मोदी को वोट देते हैं तो वो अडानी और अंबानी के विकास में चला जाएगा। ये कहना वो भूल गए थे, लिस्ट के अंदर ये आइटम ऐड करनी थी कि वो किसका किसका विकास होने वाला है। देखिए, अभिषेक बनर्जी के ऊपर तो शुरू से ही इनका ईडी का जो शिकंजा है वो कसने की कोशिश की जा रही है। नीतीश कुमार पर अभी तक कोई हमला नहीं हुआ है, मगर नीतीश कुमार भी अब दायरे में आ गए हैं, क्योंकि नीतीश कुमार ही इस सारे आ, कहना चाहिए जो कुनबा बनाया जा रहा है उसके सूत्रधार नीतीश कुमार ही है। और कोशिश आपने की दिया। इस तरह से मैं कहूंगा कुछ इंसाफ रही है, मतलब निर्णय जो है वो सरकार ले रही है, क्योंकि जो ये विपक्षी एकता जो निकल के सामने आई है इससे ही और पूरा है वो बहुत डरा हुआ है। सारे साथ में इस तरह से मिल गए तो 2024 के अंदर मोदी सरकार का जाना तय है। जी।
क्योंकि 2024 में जाना तो तय है सर, इस तरीके से जो महाराष्ट्र में तोड़ा गया, क्योंकि एक तस्वीर ये भी सामने आ रही है कि बीते 2024 के चुनाव से पहले तीन बड़े चेहरे जो हैं वो जेल की सलाखों के पीछे डाले जाएँगे, या तो कोई उप मुख्यमंत्री को जेल में डालने का काम किया जाएगा या कोई मुख्यमंत्री को जेल में डालने का काम किया जाएगा, क्योंकि ये अब अंदर खाने से आवाजें तेज हो गई हैं। कभी इसमें नाम जो है अरविंद केजरीवाल का इंक्लूड कर दिया जाता है, कभी जो है ये बताया जाता है कि ममता बनर्जी जेल जाएँगी, तो कभी ये तस्वीर सामने आती है कि तेजस्वी यादव को जेल भेजा जा सकता है। अगर ये तीनों सूरत हाल में तस्वीर सामने आती है तो 2024 में इसका असर क्या पड़ेगा, और अगर ये लोग जेल जाते हैं तो क्या साफ तौर पर समझा जाए कि भारतीय जनता पार्टी 2024 की हार को देख करके बुरी तरीके से बौखला चुकी है? कभी लोगों को तोड़ने की कोशिश की जाती है, कभी बड़े चेहरों को जेल में डालने की कोशिश।
कोई भी इनमें से भाजपा के साथ खड़ा नहीं होगा, क्योंकि अगर वो भाजपा के साथ खड़ा होगा तो एक बहुत बड़ा तबका जो है वो उससे अलग हो जाएगा। इसलिए कोई ये रिस्क नहीं लेगा कि वो भाजपा के साथ खड़ा हो। इस मामले को आप देखिएगा, ये मामला कोर्ट में जाके ही अटक जाएगा। इस मामले पर आप अगर सरकार कोई हठधर्मी दिखाती है, जैसा कि आपने 370 के बारे में बोला और वह करने की कोशिश करती है, तो फिर वो सरकार को ही उसके परिणाम भुगतने होंगे, क्योंकि इसका विरोध पूरे देश के अंदर किया जाएगा। आम आदमी पार्टी ने भी ये बोला है कि पूरी कंसल्टेटिव प्रोसेस इसके लिए होनी चाहिए, किसी का भी समर्थन अनकंडीशनल नहीं है। आप मायावती का बयान भी आप सुनिए कि ये भाजपा जल्दबाजी में करने की कोशिश कर रही है, ये ठीक नहीं है। तो ये सब सबकी अपनी अपनी कंडीशंस हैं, और ये जो अभी ड्राफ्ट आता है, पहले ड्राफ्ट देखा जाएगा, तब उसके ऊपर ड्राफ्ट के बाद ही आप इसके ऊपर कोई ठोस कमेंट कर पाएँगे। राइट।
क्योंकि ड्राफ्ट लाने से पहले तो विपक्षी पार्टियों से बात की जानी चाहिए। ड्राफ्ट तो इससे पहले भी कई चीजों पर लागू कर दिए गए, विपक्ष की पार्टियों को उस मीटिंग में बुलाया नहीं जाता, बस बाद में विपक्ष के जो नेता है वही कहते हैं कि जब हमसे पूछा ही नहीं तो हमने कब लागू कर दिया।
पूछा भी नहीं है। करेक्ट, यही यही स्थिति इसके साथ भी होने वाली है, क्योंकि अभी तक यूसीसी का ड्राफ्ट जो है वो तैयार ही नहीं है, और जो वो तीस दिन की लिमिट है इसके अंदर लोगों को अपने सुझाव देने हैं, वो अभी समय पहुँचा नहीं है। सिर्फ इस बीच में एक राज्य ने, उत्तराखंड ने एक ड्राफ्ट बनाया है, पर वो ड्राफ्ट जो है वो यूनिवर्सली एप्लीकेबल नहीं हो सकता। एक राज्य विशेष अपने बारे में कुछ सोचे, जहाँ उसका अगर पार्टी का बहुमत है तो भले लागू करे, मगर यूसीसी का पूरे देश के अंदर इसका विरोध हो रहा है। और तो और जो भाजपा के अपने ही सहयोगी हैं, आपने पढ़ा होगा अभी वो नागालैंड और झारखंड, जिसमें आदिवासियों ने तो उनके पूरे ग्रुप ने दे दिया कि हम इसके बिल्कुल विरोध में हैं। नागालैंड ने भी यही उनको, वो इनके सा, साथी हैं, इनकी अपनी सरकार है। मेघालय के अंदर जहां इनके दो MLA हैं, वहां की सरकार ने बोल दिया कि हमें यहाँ पे यूसीसी जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये अभी बहुत कुछ इसके अंदर होना बाकी है।
मैं एक आखिरी सवाल सर आपसे लेना चाहूंगा कि कितना बड़ा असर हो सकता है 2024 के लिए भारतीय जनता पार्टी के लिए यूसीसी का हथियार और जो विपक्ष को तोड़ने का काम भाजपा द्वारा किया जा रहा है?
यूसीसी का असर 2024 के चुनाव पे दो प्रतिशत भी पड़ने वाला नहीं है नदीम। लोगों पे असर पड़ने वाला है महंगाई का, बेरोजगारी का, मणिपुर की वायलेंस का, पहलवानों का जिस तरह से सड़कों पे घसीटा जाना है, फर्क उन चीजों का पड़ेगा। यूसीसी मुद्दा नहीं है, यूसीसी से किसी का पेट भरने वाला नहीं है, यूसीसी से पेट्रोल के दाम पचास रुपए लीटर होने वाले नहीं है। ऐसी यूसीसी का क्या प्रयोग है? ऐसी यूसीसी में देश का क्या, यूसीसी के लाने से ही देश का विकास होगा क्या? क्या देश के विकास में वो रोड़ा अटक रहा है कि यूसीसी नहीं है देश के अंदर? ये चीजें जो है वो रात के रात में नहीं होती है। सरकार के पास नौ साल का वक्त था, 2014 में आई थी, आज तक नौ साल में बात करके कितना कुछ इसके ऊपर फैसला किया जा सकता था, मगर वो सरकार ने नहीं किया। चाहे वो ट्रिपल तलाक हो, चाहे वो तीन सौ सत्तर हो, सब में इन्होंने विपक्ष को बुलडोज किया है कि बिना चर्चा किए, बिना कोई भी बातचीत किए हुए एक उसको अपनी ब्रूटल मेजॉरिटी का लोकसभा में होने का फायदा उठाते हुए इन्होंने इस तरह के कानून लागू किए और ये देश की जनता देख रही।
पर भाजपा तो 2024 के लिए ये तस्वीर बना रही है ना कि यूसीसी का असर जैसे कि आप बता रहे हैं कहीं पड़ने वाला नहीं है 2024 में, पर भाजपा ये बता रही है कि यूसीसी का असर सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों पर पड़ने वाला है।
देखिए, यूसीसी का असर तो सारे धर्मों पे पड़ने वाला है, जैन धर्म में भी संथारा होता है।
पर भाजपा तो मुसलमान मुसलमान कर रही है।
देखिए, वो उनकी राजनीति है, हिंदू मुसलमान करना, बांटना, पोलराइज करना, उनके नेता यही काम करते हैं। वो तो आप देख रहे हैं, वो भी करते हैं और बहुत सारे गोदी मीडिया के एंकर भी उनमें हाँ में हाँ मिलाते हैं सुबह से शाम तक। कुछ चैनल तो सिर्फ हिंदू मुसलमान पर ही चलते हैं, कम से कम पांच चैनल मैं आपको बता सकता हूं जो सिर्फ हिंदू मुसलमान पर ही चलते हैं सुबह से लेकर शाम तक। तो ये काम करना उनका वो है, मतलब उनका रोल है ये। और भाजपा के लिए ये क्या है कि ये हमारे मैनिफेस्टो की आइटम है, हमें ये भी पूरा करके देना है। हमने कहा था राम मंदिर ला देंगे, हमने कहा था तीन सत्तर हटा देंगे, हमने कहा था ये ट्रिपल तलाक को खत्म करवा देंगे, डिक्रिमिनलाइज करवा देंगे, हमने करवा दिया, हमारा ये भी मुद्दा था। क्योंकि ये मुद्दे वो मुद्दे नहीं लाएंगे जिनसे विकास हो रहा हो देश के अंदर। उनपे कितने आईआईटी, कितने आईआईएम, कितने एयरपोर्ट, कितने जो सड़कें, क्या जो बनाने का जो टारगेट था उसकी बात नहीं करेंगे, वो बात करेंगे इन चीजों की जिससे लोगों को बांटा जा सके आपस में और इसका फायदा उठाने की कोशिश किया जा सके कि जो 80% आबादी है उसके वोट हम किस तरह से ले लें, उसके लिए ये इस तरह के सारे कानून जो हैं वो जल्दी जल्दबाजी में पास किए जाए।